कोवलम तिर्बनंतपुरम शहर के दक्षण के ओर 16 किलोमेटर के दूरी पर स्थेत कोवलम एक सागर तट्यन नगर है कोवलम नाम का अर्थ है नारियल के पेड़ों की नाली और नाम के जैसे ही ये नगर हरे भरे नारियल पेड़ों की अनंत दृष्य प्रदान करता है तीनों दिशाओं में पानी से भरा ये समुद्र तट अंतराश्य स्थर पर प्रसिद्ध है लाइट हाउस बीच लाइट हाउस बीच यहां के तीन दर्याओं में से सबसे बड़ी है इस दर्या का नाम कोवलम में स्थित 35 मीटर उंचे लाइट हाउस से जुड़ी है जो कि समुद्र के पास नारियल से भरे करुंगल पहाड़ी के उपर बनाया गया है इस समुद्र तट के किनारों में कई रेस्टोरांट और रिसोर्ट में समूरी भोजन मिलता है लाइट हाउस दरिया परियतकों का मन पसंद है और नहाने के साथ साथ सर्फिंग के लिए भी बार बार वे यहां आते हैं हवा बीच लाइट हाउस के सामने स्थित हैं हवा बीच या इव्स बीच कई गतिविद्यों के केंद्र यहां समुंदर में मचवारों को अपने छोटे नाओं के साथ कामों में जुड़े देखने को मिलता है चट्टान के खाड़े और शांत नीले पानी मिलकर शाम के नजारे को बहुत खूब सुरत बनाता है समुद्र बीच कोवलम के उतर भाग में स्थित हैं समुद्र बीच कई सारे मचवारे यहां नहीं दिखते हैं पर एक विशाल भुनासिका है जिसके वज़े से कई परियटक यहां सुकून के लिए आते हैं यहां समुद्र के तट पर चलते हुए लहरों को पास के पत्थरों पर आठकराने के द्रश्य अत्यंत मनमोहक है परिवारों के लिए चलते हैं चुट्यां बिताने और पानी में मजे लेने का उत्तम स्थल है यहां परियटकों के लिए कई सारे आकरशन है यहां पर सूर्य अस्त का नजारा दिल्चस्प है अपने पूर्वजों के लिए प्रार्थन करने या बली अरपन करने के लिए विशेष धार्मिक अवसरों पर कई भक्त यहां पर आते हैं। इस समुद्र तट को तिर्वनंतपुरम के अपने माने जाने वाले स्रधेय देवता, स्री अनंत पद्भनाबन के आराट कड़ू या विशेष नान की जगा मानी जाती हैं। 35 मीटर लंबी, खूबसूरब मंस्यांगना की प्रतिमा यहां का मुख्य आकर्शन हैं। और इस प्रतिमा को केरल के प्रसिद्ध संगतारश कुण्य रामन ने बनाया है। कुच्चु वेली टूरिस्ट विलेज। तिर्वन अंतपुरम से 12 किलोमेटर की दूरी पर स्थित हैं एक शांदार पिक्निक स्पोर्ट कुच्चु वेली टूरिस्ट विलेज। इसके दक्षन तड़ पर स्थित हैं एक विशाल बगीचा। यहां कई प्रकार के आकर्शन देखने मिलते हैं जैसे की बच्चों के लिए खेलने का स्थल, वेली जील में अलग-अलग प्रकार की नाव की सवारी, खेल मनोरंजन, घोडे की सवारी और फ्लोटिंग रेस्टरांट। तिर्वनंतपुरम के नस्दीक स्थित इस प्रमुक निर्मल समद्र तट के एक तरफ जील हैं तो दूसरे तरफ है सागर। पुवार बीच तिर्वनंतपुरम के दक्षिन सिरे पर और कोवलम से 12 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है प्रमख पुवार समुद्र विलेज पुवार एक प्राकृतिक अजुबा हैं जहां जील, बैक वाटर और सागर मिलते हैं माना जाता है कि राजा मारतांडवर्मा ने इसे पुवार नाम दिया जिसका अर्थ होता है फूलों की धारा यहां की सबसे बड़ी आकशन है नौका विहार यह ट्रिवैंडर्म से 30 किलोमेटर की दूरी पर हैं समुद्र के एक तरफ लहराते नारियल के पेड़ यहां के प्राकरतिक साउंदर्य को चार चान लगा देता है विल्जम यह बंदरगा शहर की जोर और शोर से अलग ही एक दुनिया है कोवलम से 3 किलोमेटर दूरी पर स्थित विल्जम अंतराश्य बंदरगा का प्रस्तावित होने पर प्रसिद्ध हुआ सदियों से चल रहे मचली उद्योग आज भी यहां मौजूद है और यहां मच्वारों को परंपरागत नाओं के संग काम पे देखना दिल्चस्प है इस बंदरगा की एक और खुबी है यहां की रंगीन मस्जिद जो के हर तरव से दिखाई पड़ता है रहने की सुविधा तिर्वनंतपुरम और कोवलम में केवल 700 रुपे से लेकर मिल जाता है साथ ही बड़े रेसोर्ट और पंच नक्षत्र होटल भी रहने की शांदार सुविधाएं देती है केरल के अलग-अलग जगाओं और तमिलनाडु से भी तिर्वनंतपुरम से होकर कोवलम तक बस सर्विस उपलब्ध है निकट्टम रेलवे स्टेशन तिर्वनंतपुरम सेंटल स्टेशन है जो सिर्फ 13 किलोमेटर की दूरी पर है और निकट्टम हवाई एड़ा तिर्वनंतपुरम इंटर्नाशनल एपोर्ट सर्फ 16 किलोमेटर की दूरी पर